आप सभी बच्चों को बहुत बहुत नमस्कार है। आशा करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं एक नए टॉपिक के साथ आप लोगों से बात कर रहा हूं। <clears throat> आप लोग मेरे स्क्रीन पर देख भी रहे हैं और devdasi प्रथा। हिंदुस्तान के धार्मिक जीवन की बात करें तो बड़ा अभिशापित ये धार्मिक जीवन रहा है। हमारे समाज में देवदासी प्रथा पाई गई, सती प्रथा पाई गई, नरबलि प्रथा पाई गई, दास प्रथा पाई गई, यानी नाना प्रकार की बुराइयों का समावेश इस हिंदू धार्मिक जीवन में देखने को मिलता है। इसी प्रकार की प्रथा हमको देवदासी भी देखने को मिल रही है। इसके ऊपर थोड़ी सी मैं चर्चा करना चाहता हूं। इस और ये devdasi प्रथा विशेषकर दक्षिण भारत में हमको ज़्यादा देखने को मिलती है और वो भी कर्नाटक और तमिलनाडु के क्षेत्रों में। तो हम थोड़ा सा इस devdasi प्रथा को आज समझने का प्रयास करेंगे और इस devdasi प्रथा की बात अगर करें, इस devdasi प्रथा के विषय में अगर हम थोड़ी सी बात करने का प्रयास करें तो कहीं ना कहीं इसके अंतर्गत जो कुमारी कन्याएं होती थीं, छोटी-छोटी बच्चियां होती थीं, उनको देवताओं की पूजा के नाम पर मंदिरों में दे रख दिया जाता था। यानी एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि छोटी-छोटी बच्चियों या कुंवारी कन्याओं को कन्याओं को देवताओं की पूजा या सेवा के सेवा के नाम पर मंदिरों में मंदिरों में रखा जाता था। अब इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि मंदिरों में कहीं ना कहीं इस तरीके से इनको रख दिया गया, रखा जाता था। अब इनका काम क्या है? इनका काम है इन बच्चियों का मंदिर की साफ सफाई करना, भगवान की सेवा करना, भगवान के लिए कहीं ना कहीं जो भी चीज़ जरूरत है वो पूरी करना। और स्वाभाविक रूप से धीरे धीरे ये बच्चियां बड़ी भी हुआ करती थीं, पुजारियों का भी जो कार्यभार हुआ करता था वो भी ये किया करती थीं। और आपको बताना चाहता हूं कि यही बच्चियां एक प्रकार से देखें तो कहीं ना कहीं भगवान के सामने, भगवान के सामने नृत्य भी करती थी, नृत्य भी करती थी। यानी एक प्रकार से मंदिर के सेवा भाव, भगवान की पूजा अर्चना के पश्चात वो भगवान के समक्ष नृत्य करने का भी कार्य करती थी। चलिए सर, यहां तक भी बात समझ में आती है। यहीं से कहते हैं कि भरतनाट्यम, भरतनाट्यम साथ में कुचिपुड़ी, ओडिसी, इस प्रकार के कहीं न कहीं नृत्यों का आयोजन इन देवदासियों के द्वारा मंदिरों में किया जाता था। यहां तक बात समझ में आ गई है। चोल अभिलेखों में इन कहीं न कहीं देवदासियों की चर्चा हमको मिलती है। चोल अभिलेखों में, यानी हम कह सकते हैं कि चोल अभिलेखों में, चोल अभिलेखों में इन देवदासियों की चर्चा है। चलिए सर, देवदासियों की चर्चा हम लोगों ने चोल अभिलेखों में कर लिया कि चोल अभिलेखों में इन देवदासियों की चर्चा हमको मिलती है, जिनको कई नाम जाना जाता है। इनको कहीं ना कहीं तेवर तियर भी कहा जाता था, पतलियार भी कहा जाता था। तो इनको तेवर तियार, पतिलियार, यानी इनको कई नाम से जानते थे, तेवर तियार, पतिलियार, यानी इन देवदासियों को इस प्रकार से चोल अभिलेखों में कई नामों से जाना जाता था। पहली बात हो गई। तो यहां तक बात तो समझ में आ गई कि मंदिर में कुल के पूजा के नाम पर, भगवान की सेवा के नाम पर, नृत्य करने के नाम पर कहीं ना कहीं इन बच्चियों को, कहीं ना कहीं अविवाहित लड़कियों को भगवान के साथ कहीं ना कहीं विवाह करके इनको रख दिया जाता, नहीं भगवान के ही हो गए। चलिए सर, यहां तक समझ में आ गई है। कालिदास ने अपने ग्रंथ मेघदूत में उज्जैन के महाकाल मंदिर में देवदासियों की चर्चा की है। एक दूसरी बात भी समझ लें कि कालिदास भी चर्चा कर रहे हैं और कालिदास ने अपने ग्रंथ मेघदूत में महाकाल उज्जैन के उज्जैन के महाकाल महाकाल मंदिर में मंदिर में सती प्रथा की चर्चा की। तो इस तरीके से ये भी आप थोड़ा सा ध्यान रखना, सती प्रथा की इन्होंने चर्चा किया है, बहुत अच्छी बात है। कर्नाटक का जो यल्लम्मा मंदिर था वो इस प्रथा का सबसे बड़ा केंद्र है, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। कर्नाटक का जो यल्लम्मा मंदिर है, यल्लम्मा मंदिर, वो इस देवदासी प्रथा का मुख्य केंद्र है। तो देवदासी प्रथा का मुख्य केंद्र कौन सा है? तो यल्लम्मा मंदिर है, ये भी अपन ने समझ लिया। इस प्रथा की शुरुआत की अगर बात करते हैं तो ये प्रथा ऐसा माना जाता है कि छठी सदी से इस देवदासी प्रथा की शुरुआत हुई और लगभग तेरहवीं सदी तक ये अपने पीक पर पहुंच गई है। इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, यानी इस प्रथा की शुरुआत की बात आती है संभवतः तो ये जो देवदासी प्रथा थी ये छठवीं सदी में शुरुआत इसकी हो रही है, शुरुआत हो रही है। और स्वाभाविक रूप से हम कह सकते हैं कि तेरहवीं सदी तक, तेरहवीं सदी तक ये अपने कहीं ना कहीं पीक पर यानी चरमोत्कर्ष पर पहुंच गई थी, ये आपको मैं बताना चाहता हूं। यानी तेरहवीं सदी तक ये अपने चरम पर है, चरम पर है। सबसे बड़ी बात अगर डायनेस्टी की बात करें, राज्यों की बात करें, तो ये देवदासी चोल काल में, चोल काल में बड़े पैमाने पर, बड़े पैमाने पर फली फूली। ठीक है, यानी मैंने अभी कहा कि दक्षिण भारत में विशेष रूप से इसका प्रभाव देखने को मिलता है और मैंने कहा देवदासियां मंदिर में देवताओं के सामने नृत्य भी करती थी। अभी मैंने आपको बताया है कि ये जो देवदासियां हुआ करती थी, ये जो देवदासियां हुआ करती थी, जो कुंवारी हैं, मंदिर में भगवान की पूजा और सेवा के नाम पर उनको आजीवन छोड़ दिया गया है, वो देवदासियां भग-, मंदिर में, मंदिर में भगवान के समक्ष, भगवान के समक्ष नृत्य करती थी, नृत्य करती थी। क्लियर है, ये बात मैंने आपको बता दिया। अब हम लोग थोड़ा सा और इस विषय को लेकर अगर बात करें कि ये देवदासियां आखिर ज्यादातर बनती कौन थी, अगर हम इनकी बात करें तो समाज का जो कहीं ना कहीं कमजोर वर्ग था, जिसे हम दलित वर्ग कह सकते हैं, पिछड़ा तबका कह सकते हैं, तो यहां पर थोड़ा सा ध्यान रखना, ये देवदासियां, ये जो देवदासियां थीं, ये समाज के, समाज के कमजोर, कमजोर वर्गों, कमजोर वर्ग कौन, जो, जो आर्थिक, आर्थिक वह सामाजिक तौर पर पिछड़े थे, आर्थिक और सामाजिक तौर पर पिछड़े थे। यानी ये जो बच्चियां हैं ये कौन है, इस बात को ध्यान रखें। मैंने कई बार कहा है कि इस हिंदू धर्म ने समाज के दलित और पिछड़ों का ही सबसे ज्यादा शोषण किया, और शोषण करने वाले ऊपर के लोग थे, पंडित जी लोग थे, ब्राह्मण लोग थे।
तो आप यहां ध्यान रख लेना, ये जो देवदासियां हैं समाज के कमजोर वर्गों से ही कहीं ना कहीं आती थी। विशेष रूप से हम कह सकते हैं तो ये दलित समुदाय से आ रही हैं, दलित समुदाय से। समाज के जो कहीं ना कहीं कमजोर तबका होता था, उन्हीं तबके जो गरीब तबका है, जो सामाजिक रूप से पिछड़ा तबका है, उनको पैसे का, धन का, उनके उद्धार का प्रलोभन कहीं ना कहीं ब्राह्मणों के द्वारा दिया जाता था कि तुम एक मंदिर में अपनी लड़की को दान दे दो, तुम्हारी सामाजिक प्रतिष्ठा भी बड़ी बन जाएगी, तुम्हारी आर्थिक स्थिति भी बहुत अच्छी हो जाएगी। और इस तरीके से उस समय समाज का यह दलित समुदाय, पिछड़ा समुदाय अपनी बच्चियों को भगवान की पूजा के नाम पर मंदिरों में छोड़ दिया करता था। क्लियर है? यहां तक आपको बताना चाहता हूं कि इस devdasi प्रथा की बात बहुत से यात्रियों ने भी किया है। वेन सांग है, अल्बर्नी है, इन्होंने भी, अगर हम यहां पर बात करें तो वेन सांग, वेन सांग, अल्बर्नी, अल्बर्नी, इनने, इन्होंने देवदासी, devdasi प्रथा की चर्चा की है। तो इन्होंने devdasi प्रथा की चर्चा किया है, यह भी सबसे बड़ी बात है। अगर हम थोड़ी सी बात करें तो यहाँ पर ध्यान रखना, इनके कई नाम भी हैं विभिन्न क्षेत्रों में। जैसे इन देवदासियों को उड़ीसा में महारी कहा जाता था। महारी का मतलब है महान नारी हैं, यानी एक प्रकार से ध्यान रख लेना, उड़ीसा में इनको महारी यानी महान नारी कहा गया, महान नारी कहा गया, ये पहला है। कर्नाटक में इनको राजा दासी जोग कहा जाता था, तो इनको कर्नाटक में, कर्नाटक में राजा दासी, राजा दासी जोग कहा जाता था। तो कर्नाटक में राजा दासी जोग और महाराष्ट्र में मुरली कहते थे। महाराष्ट्र में क्या कहते थे? महाराष्ट्र में इनको मुरली। क्लियर है? तो यहां तक आपकी बात समझ में आ गई कि देवदासी कौन है, देवदासियों का मूल रूप से कार्य क्या है, समाज के किस वर्ग से इनको लाया जाता था, इनको विभिन्न क्षेत्रों में किन किन नामों से जाना जाता था। इतनी बातें तो आपको समझ में आ गई होंगी। चलिए सर, अब हम लोग थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि कहीं ना कहीं इस devdasi प्रथा का जो एक तरह से कह सकते हैं कि नकारात्मक पक्ष क्या है। जब ये बच्चियां धीरे-धीरे बड़ी होने लगती थीं तो इन देवदासियों का, इन देवदासियां अब इन देवदासियां जो हैं, जब ये धीरे धीरे बड़ी हो रही हैं तो क्या होता था कि चलिए सेवा करनी है, भगवान की पूजा कर रही है, इनके परिवार के लोगों को बता दिया गया कि आप आर्थिक दृष्टि से आपकी स्थिति ठीक हो जाएगी, आप भगवान के मार्ग में और भगवान के मंदिर में आप रखेंगे अपनी पुत्री को तो आपका कहीं की सामाजिक स्टेटस बढ़ जाएगा, तमाम प्रकार की बातें लोग करते थे। लेकिन बाद में इन देवदासियां जैसे ही बड़ी होती थीं, जब युवा होने लगती थी, तो इस मंदिर के पुजारियों, मंदिर के पुजारियों और समाज के, समाज के प्रतिष्ठित, इन सुअरों को हम प्रतिष्ठित कह रहे हैं, प्रतिष्ठित जो मंदिर को ज्यादा से ज्यादा फंड दिया करते थे, तो मंदिर के पुजारियों और समाज के प्रतिष्ठित लोगों के द्वारा, लोगों के द्वारा इन देवदासियों का, देवदासियों का शारीरिक या यौन शोषण किया जाता था। यानी एक प्रकार से कहीं ना कहीं इनका शारीरिक यौन शोषण किया जा रहा है। यानी देवदासी एक प्रकार से देख सकते हैं तो ये मंदिर में एक प्रकार से देखा जाए तो ये वेश्याव्रती, ये मंदिर में वेश्याव्रती का दूसरा नाम है देवदासी, क्योंकि मंदिरों में कहीं ना कहीं ये छोड़ी गई बच्चियों के साथ मंदिर के पुजारियों के द्वारा, समाज के उच्च वर्ण के लोगों के द्वारा, समाज के प्रतिष्ठित लोगों के द्वारा उनका बड़े पैमाने पर शारीरिक शोषण किया जाता था। जब ये लड़कियां गर्भवती होती थीं तो स्वाभाविक रूप से कहीं न कहीं इनको अपने पुत्र का जन्म देना पड़ता था, जिस पुत्र और पुत्री का पिता का पता नहीं चलता था, क्योंकि समाज के वो बाहुबली प्रतिष्ठित लोग होते थे, इसीलिए उनके पिता का कहीं न कहीं नाम भी नहीं निकलता था और वो फिर मिलना बंद कर देते थे उन देवदासियों से, दूसरी लड़की को हवस का शिकार बनाते थे और फिर ये देवदासियां वेश्यावृत्ति के मार्ग पर चली जाती थीं और कहीं न कहीं भिक्षा मांगकर अपने जीवन का पालन करती थी। यह है devdasi प्रथा का कहीं न कहीं सच कि जो मंदिर में पुजारी, मंदिर में भगवान की सेवा के नाम पर छोड़ी जा रही हैं, उनका पुजारियों के द्वारा, समाज के कहीं कहीं उच्च वर्ण के संभ्रांत लोगों के द्वारा शारीरिक शोषण किया जाता था और उन शोषण के द्वारा अंततः कहीं ना कहीं वो यहां तक कि गर्भवती भी हो जाती थी और बाद में उनको वेश्यावृत्ति के दलदल में धकेल दिया जाता था और उनको भीख मांगने के लिए मजबूर कर दिया जाता था।
यानी devdasi प्रथा एक प्रकार से देखा जाए तो हिंदू धर्म की सबसे भयानक कुप्रथा है। मैं ये बताना चाहता हूं, इस devdasi प्रथा का जब विकृत रूप समाज में देखने को मिला तब अंततः कर्नाटक सरकार ने उन्नीस सौ बयासी में इस devdasi प्रथा पर रोक लगाने की बात की जाने लगी। तो जब devdasi प्रथा पर रोक लगाने की बात की जाने रही है तो कर्नाटक सरकार ने उन्नीस सौ बयासी में, कर्नाटक सरकार ने कब? उन्नीस सौ बयासी में, आंध्र प्रदेश सरकार ने, आंध्र प्रदेश सरकार ने उन्नीस सौ अट्ठासी में, इसी प्रकार से देखा जाए तो महाराष्ट्र सरकार ने भी इस प्रकार से दो हज़ार छह में इस प्रथा पर कहीं न कहीं रोक लगाया। यानी इसके लिए एक प्रकार से ध्यान रखिएगा, महाराष्ट्र सरकार ने दो हज़ार छह में, उन्नीस सौ अट्ठासी में, उन्नीस सौ अट्ठासी में भारत सरकार ने, भारत सरकार ने इस कुप्रथा पर रोक लगा दिया। यानी भारत सरकार ने भी उन्नीस सौ अट्ठासी में एक कानून बनाकर इस कुप्रथा को अवैधानिक घोषित कर दिया, इस पर रोक लगा दिया। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि उन्नीस सौ अट्ठासी में रोक लगने के बाद भी धड़ल्ले से कर्नाटक में, तमिलनाडु में बड़े पैमाने पर devdasi प्रथा जारी रही। इसका उदाहरण मैं देना चाहता हूं, दो हज़ार अठारह, दो हज़ार अठारह की बात अगर करते हैं तो दो हज़ार अठारह में कर्नाटक राज्य महिला विश्वविद्यालय की एक रिपोर्ट है और दो हज़ार अठारह में कर्नाटक राज्य, कर्नाटक राज्य महिला विश्वविद्यालय की एक स्टडी रिपोर्ट की जानकारी के अनुसार, एक स्टडी रिपोर्ट की जानकारी के अनुसार, जानकारी के अनुसार अभी भी कर्नाटक में अस्सी हजार, कितने? अस्सी हजार, अभी भी कर्नाटक में अस्सी हजार देवदासियां हैं। यानी एक प्रकार से ध्यान रखना कि उन्नीस सौ अट्ठाईस में भारत सरकार ने इस कुप्रथा को अवैधानिक घोषित कर दिया था, लेकिन उसके बाद भी दो हज़ार अठारह में अभी भी कर्नाटक में अस्सी हजार देवदासियां हैं। यानी devdasi प्रथा पर रोक लगने के बाद भी यह प्रथा जारी है। इसके कुछ कारण हम कह सकते हैं। तो पहला कारण रोक ना लगने का कारण, यानी कहीं ना कहीं ये devdasi प्रथा के खत्म ना होने का कारण, तो पहला कारण है जातियों का वर्चस्व।
उच्च जातियों का वर्चस्व आज भी वहां पर बना हुआ है। ये एक बहुत बड़ा कारण है जिसके कारण से देवदासी प्रथा समाप्त नहीं हो पा रही है। अंधविश्वास भी कह सकते हैं कि एक अंधविश्वास भी है कि हम अपनी पुत्री को, लड़की को छोड़ देंगे मंदिर में तो हमारा उद्धार हो जाएगा। तीसरा हम कह सकते हैं तो जागरूकता की कमी भी, यानी कहीं ना कहीं जागरूकता की कमी भी इस देवदासी प्रथा के लिए एक बहुत बड़ा जिम्मेदार है, ये भी हम कह सकते हैं। और कहीं ना कहीं कानूनों का लचर होना, यानी कानूनों का लचर होना भी कहीं ना कहीं एक कारण है। तो कानूनी, कानूनों का लचर होना, लचर या गड़बड़ी होना, ये भी एक बहुत बड़ा कहीं ना कहीं कारण हो सकता है। तो मैं ये कहना चाह सकता हूं कि इस देवदासी प्रथा के ना खत्म होने का बहुत बड़े कारण है, जैसा जाति का वर्चस्व है, अंधविश्वास है, जागरूकता की कमी है, कानूनों का लचर होना है। इन सभी कारणों ने अंततः देवदासी प्रथा को आज भी समाज में कायम रख रखा है। देवदासी जश लाई के वैश्याव्रती, धर्म के नाम पर वैश्याव्रती का नाम ही देवदासी है। मेरी बात आप समझ गए होंगे। आप सभी लोगों को नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।